मौरल टाउन सड़क पांच में सित शीव शक्ति मंदिर का स्थापना दिवस सुमवार को मनाया गया इस मौकी पर भगवान शनी देव की विधी विदान से पुजा अर्चन कर आई जकों द्वारा भंडारे का आईजन भी किया गया मौर्डर टाउन सड़क पांच में एक प्राचीन हनुमान मंदिर था जो अब शिव शनी मंदिर के नाम से जाना जाता है क्योंकि विगत दो वर्षपूर्व यहां ब्रिहत रोग से भगवान शनी देव को स्थापित किया गया है इस मंदिर की स्थापना छेतर के ही समासेवी स्वरगी प्रमोत्रिवास्तों के सहयोग से मंदिर संचालन समीती के सदस्यों द्वरा कराई गई है और अब इस मंदिर प्रांगण में महाबली हनमान जी के साथ भगवान भोलेनात, श्री राधे क्रिशन और सनी देव जी भी विराजमान है और अभी इस मंदिर का निर्मान भी जारी है जिसमें सहर के लोग एवं छेतरवासी सहयोग प्रदान कर रहे है इसी मंदिर का दूसरा इस्थापना दिवस सोंबार को विभिन आयोजने के साथ संपन हुआ जिसमें सरवप्रथम भगवान श्री सनीदेव की पूजा अर्षना विधी विधान से की गई ततपस्चाथ हवनकुण में उपस्तित भक्च जनों ने पूर्ण आहोती डाली उसके बाद आयोजको द्वारा इस अउसर पर उपस्तित भक्तों के लिए महाभोग का निर्मान भी कराए गया था जिसका भंडारा के द्वारा वीधन किया गया इस आयोजन एवं शनी देव के मंदिर की स्थापना के बारे में जानकारी आयोजको द्वारा नियूस्ट्रीम को दी गई और मेरे यहाँ जगदंबा टेंट हाउस के नाम से करीब 32 वरसों से यहाँ दुकान भी चर रही है यह सनी मंदिर की जो परिकल्पना है वो हमारे बड़े भाई प्रमोश्रिवास्ताव जी थी वो यहाँ से जब से जुड़े थे तो उनके एक इक्षादी है से कि यहाँ पर सनी जी की भी मुर्ति की स्थापना हो और यह मंदिर की स्थापना उन्हीं के द्वारा हुई है आज इस थापना उन्हीं पर आज सुभेरे पहले अभिशेक हुआ सनी जी का उसके पश्चात हवन का कारेक्राम हुआ और अब भंडारा का चल रहा है यह मंदिर कम से कम पचास वर्ष से भी पुराना है और यह काफी जिर्ण सिर्ण अवस्था में था अभी यहाँ माडर शिव शनी मंदिर माडर टाउन में मनाया गया दूती स्थापना द्यूस पूर्टता सफल रहा और इस आयोजन में संबलित होकर भक्त जनों ने भगवान शनी देव के साथ प्रांगण में विराजमान और देवों के आशिरवात को भी ग्रहंड किया Grand Asian News के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट